जय हिंद दोस्तों, आज बात करता हूं वन रैंक वन pension टू, जिसके खिलाफ आप समझ सकते हो 20 फरवरी से हमारा धरना प्रदर्शन चल रहा है और आज तिरपनवा यानी फिफ्टी थर्ड डे हो चुके हैं। और उस धरने को आगे कैसे कंटिन्यू किया जा सके और कैसे सरकार पर दबाव बना जा सके, इस धरने को अब हाथी बनाया गया, यानी हाथी की चाल चलेगा, मस्त चलेगा। और इसके साथ क्या-क्या चीजें नया अपडेट है जो वहां से आ, कपिल भाई ने बोला है और जो वहां के आपके नई जो कोर कमेटी है उसके अध्यक्ष सूबेदार अर्जुन सिंह राठौर के बारे में क्या बोला है और बहुत अच्छी अच्छी बातें कही हैं।
जंतर मंतर के ऊपर आंदोलन का तिरपनवा दिन है और जंतर मंतर पे जो आंदोलन चल रहा है वो बड़ा ही शांतिपूर्वक संविधान के दायरे में और अनुशासन से वो चल रहा है, बहुत ही अच्छा चढ़ती कला में। दूसरी बात है भाई, 9 अप्रैल की मीटिंग जो दिल्ली में हुई, तो आप भी उस मीटिंग के बारे में जिज्ञासा होगी कि क्या रहा। तो मैं आपको कहना चाहता हूं, 9 अप्रैल की जो मीटिंग हुई वो जबरदस्त मीटिंग थी और ये मील का पत्थर साबित होगी जवान जेसीओ रैंक की जो जायज मांगो है, मांगे हैं उनके लिए। बहुत जबरदस्त रही ये मीटिंग। मैं देश भर की जो जवान जेसीओ रिटायर्ड है उनकी संस्थाओं के प्रधान, उनके माननीय सदस्यों को मणिपुर से जैसलमेर, कश्मीर से लेके अंडमान निकोबार तक के सभी को मैं प्रणाम करता हूं, साधुवाद करता हूं कि आप लोगों ने 20 फरवरी से जो दिल्ली में जंतर मंतर के ऊपर धरना प्रदर्शन चल रहा है उसका समर्थन किया है और एडवाक कमेटी जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी है उसका भी समर्थन किया। सैनिक भाइयों, सभी के सलाह मशवरा से, समर्थन से अर्जुन सिंह राठौड़ जो जिनको अध्यक्ष बनाया गया है सभी के समर्थन से।
और बहुत साफ साफ गोई से कहा है कि अब हमने एक रास्ता पकड़ना है और वो रास्ता थोड़ा लंबा है और हमने अब पीछे मुड़ के नहीं देखना है और जो दाएं बाएं नहीं झांकना है कि हमें कौन क्या बोल रहा है, हमारी कौन टांग टांग खिंचाई कर रहा है। बस हमने हाथी की चाल से मस्त रहना है और भौंकने वालों के हमने मुड़ के अब जवाब नहीं देना है। अब हमारा मकसद होगा कि देश के सभी सैनिकों के सम्मान के लिए, चाहे आर्थिक विसंगति के लिए और उनके न्याय के लिए आगे बढ़ना है और न्याय दिलाना है। हमें मील का पत्थर साबित करना है। हमें आने वाली पीढ़ियों को यह सौगात दे के जानी कि एक ऐसा यूनियन बना के जाएंगे जो आपके हितों की रक्षा करेगा, आपके परिवार के हितों की रक्षा करेगा, आपके मान सम्मान की रक्षा करेगा, आपके स्वाभिमान की रक्षा करेगा। सबसे बड़ी बात। और कहा, आइए क्या क्या उन्होंने बिंदु कहा। उन्होंने कहा कि सबसे पहले उन्होंने सभी सैनिकों को साधुवाद और धन्यवाद किया है कि पूरे देश को जिन्होंने 20 फरवरी से आज तक जंतर मंतर पर रखा हुआ है। दूसरा उन्होंने दिखाया कि जो आपने 9 अप्रैल को जो इसमें कमेटी ने डिसाइडेड किया और उसके पहले 3 अप्रैल को इतना बड़ा हुजूम इस देश में खड़ा कर दिया कि सब लोग अब हमारी तरफ देख रहे हैं। जब सब देख रहे हैं तो अब हमें क्या करना होगा। इसके लिए उन्होंने 9 तारीख को कोर कमेटी की एक बैठक, सभी संगठनों की बैठक की। इसमें एक एक रिप्रेजेंटेटिव थे, उसमें से एक आपने कोर कमेटी बनाई और ये एडहोक कोर कमेटी और उसके अध्यक्ष माननीय सम्माननीय जुझारू ईमानदार पारदर्शी और आप अच्छे व्यक्तित्व के धनी, उन्होंने कहा है सूबेदार अर्जुन सिंह राठौर, उनको हम साधुवाद देते हैं। आगे इन्होंने कहा कि इनके ऊपर, उनकी निष्पक्षता के ऊपर और उनके काम के, उनकी जानकारी के ऊपर कोई सवाल और संदेह नहीं है। अब इनकी अगुवाई में आगे जंतर मंतर पर धरना सुचारू रूप से चलेगा। और जिसके बारे में उन्होंने कहा है कि हर एक स्टेट की जिम्मेदारी है। आपने देखा होगा पंजाब ने अपना बखूबी रोल निभाया, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली तो 24 और 365 दिन निभाएगी। देवभूमि पिथौरागढ़ का, हिमाचल का सब जगह जिक्र किया और उन आगे बोला तमिलनाडु भी इसमें हिस्सा लेगी। हर एक स्टेट आज जाके आगे अगुवाई के लिए उन्होंने उसके लिए घोषणा की। आप इनका वीडियो पूरा देख सकते हो। और उन्होंने कहा है कि जो भी जॉइंट कमेटी के सदस्य हैं वो अब सारे निर्णय लेंगे। और उन्होंने कहा है कि जो भी यहां की अपडेट होगी अब शालीनता से बिना किसी व्यक्तिगत व्यक्तिगत कोई भी आ, उन्होंने बोला गैर वांछित अनवांछित टिप्पणी नहीं की जाएगी, चाहे सरकार का कोई भी आ, चुन, आ, चुनिंदा नियुक्ति हो, चाहे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी हो, माननीय रक्षा मंत्री जी हो और कोई हो। और साथ ही मैं ये कहना चाहता हूं, चाहे कोई सेना का अधिकारी इंडिविजुअल, आप किसी के ऊपर कोई कटाक्ष करने से बचना होगा। जब आपने हाथी का स्वरूप बना लिया है तो आपने अपने मंजिल की तरफ देखना है। आपने सिर्फ ये देखना है कि हमारे साथ जो गड़बड़ी हुई है, विसंगति हुई है, शायद किसी भी प्रकार की हुई हो, हो गई है, अब इसको ठीक कैसे किया जाए, किसने की, कैसे की, इसके ऊपर अब जाना शायद आ, सही नहीं होगा। और ये बात उन्होंने स्वीकार किया है। और उन्होंने बोला है कि लगातार ये चलता रहेगा, हमें किसी की आलोचना नहीं करनी, हम अनुशासन में रहेंगे, हम संयमित रहेंगे। और यही रिक्वेस्ट है कि जो भी ऑथराइज मीडिया के सामने ऑथराइज पर्सन ही, मतलब नियुक्त जो आप पर्सन करते हो, स्पोक पर्सन, वही बात बोले और सामने वाला तोड़ मरोड़ के आपकी बातें पेश न करें। शायद क्योंकि हम दिशा अब न भटकें, क्योंकि हमने बहुत ज्यादा मेहनत की है, तिरपन दिन सभी की मेहनत, और सभी सैनिक हैं आपके साथ हैं, जुटे हुए हैं। जब भी एक आह्वान होगा अब फिर आपके साथ अपने हकों के लिए हम अपनी जगह से खड़े होके भारत माता की जय का नारा लगाएंगे, वंदे मातरम का नारा लगाएंगे, सैनिक एकता का नारा लगाएंगे, भारतीय सेना का नारा लगाएंगे। हमें किसी से कोई विरोध नहीं है, सिर्फ हमें अपना अपने साथ जो अन्याय हुआ है उसके लिए न्याय की मांग करते हैं। धन्यवाद।